Hello viewers, welcome to you all in my YouTube channel DHARMA education. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था यूट्यूब manometer के बारे में। आज हम पढ़ेंगे well manometer के बारे में। सो स्टार्ट करते हैं अपना lecture. What is well manometer? Well manometer भी एक यूट्यूब manometer ही होता है, लेकिन यहाँ पे इसकी जो एक लेग होती है उसे रिप्लेस कर दिया जाता है वेसल के थ्रू। यहाँ पे एक वेसल रख दिया जाता है, उस वेसल को हम कहते हैं वेल, और इसीलिए इस manometer का नाम होता है well manometer. Now next है इसका construction. ये बना हुआ होता है कि मैंने आपको पहले ही बताया, यहाँ पे वेल होता है और एक यहाँ पे ट्यूब होती है। दोनों में इनिशियली जो प्रेशर होता है वो सेम होता है। इसे हम पी टू मान लेते हैं, इसको हम पी वन मान लेते हैं। दोनों का प्रेशर सेम होता है, ये दोनों का जो लिक्विड लेवल होता है वो भी हमारा सेम होता है। लेकिन जैसे ही हम पी टू को प्रेशर देते हैं तो इसका जो लिक्विड का लेवल होता है वो डिक्रीज जाता है एंड ये ट्यूब का लेवल जो होता है लिक्विड का वो इंक्रीज जाता है। इनिशियल पॉइंट को हम एक्स मानते हैं एंड फाइनल पॉइंट को हम वाई मान लेते हैं। सो एक्स टू वाई जो हमारा चेंज हुआ है लिक्विड के लेवल में उसे हम डेल्टा एच मान लेते हैं, यानी हमारा हो गया डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, लिक्विड के लेवल में जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है उसे हमने डेल्टा एच मान लिया और यहाँ पे जो भी हमारा हाइट होता है उसे हम मेज़र करते हैं जीरो लेवल के थ्रू, यानी इनिशियली जो भी हमारा लेवल था उसके थ्रू हम क्या करते हैं उसकी हाइट को मेज़र कर लेते हैं। सो फाइनली वाई, वाई से लेके जहाँ भी हमारा लिक्विड इंक्रीज हुआ है, राइज हुआ है, उस हाइट को हम एच कहते हैं। यहाँ एंड डिस्प्लेसमेंट से एबव जो हमारा लेवल है उसे हमने एच डैश मान लिया। ठीक है, यहाँ पे एक स्केल लगी हुई होती है जिसके थ्रू हम इस हाइट को मेज़र करते हैं कि कितना हमारा चेंज हाइट में हुआ है या फिर डिफरेंशियल प्रेशर हमारा कितना है, यह हमें यहाँ से पता चल जाता है। सो, अब हम बात करते हैं इसकी working की। जैसे ही हम पी टू को प्रेशर देते हैं हमारा जो लिक्विड का लेवल होता है वो डिक्रीज हो जाता है और हमारा ट्यूब में जो लिक्विड का लेवल होता है वो इंक्रीज हो जाता है। जो भी हमारे पास हाइट आती है उसे मेज़र कर लेते हैं स्केल के थ्रू एंड डिफरेंशियल इक्वेशन से हम क्या करते हैं इसको मेज-, इसके प्रेशर डिफरेंस को निकाल देते हैं। सो डिफरेंशियल इक्वेशन हमारे पास है P two minus P one is equals to G H dash one plus A one upon A two into rho two. यहाँ पे ए वन जो है वो हमारा ट्यूब का एरिया हो गया एंड ए टू जो है वो हमारे वेल का एरिया हो गया। तो ट्यूब का जो डायमीटर होता है वो हमेशा छोटा होता है वेल की डायमीटर से। जो वेल का डायमीटर होता है वो तीन सौ गुना ज़्यादा होता है ट्यूब की डायमीटर से। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। Well manometer, this is nothing but a U tube manometer which is modified by replacing one leg by large diameter well. Well area is greater than tube area by 300 times. Due to this, any change in pressure P2 has negligible effect on manometric liquid level inside the well as compared to that on the tube liquid.
So manometric liquid level in the well is assumed to be fixed and it is called as zero level. When pressure P1 and P2 are applied, the height h of manometer liquid in the tube is measured from the zero line. This height h represents differential pressure P2 minus P1. The static balance equation can be written as P2 minus P1 is equals to GH dash 1 plus A1 upon A2 rho 2. I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। नाउ अब हम बात करते हैं हमारी ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ये कैसे आई। पास प्रेशर है, इनिशियली हमारा जो प्रेशर होता है, इनिशियली जो प्रेशर हमारा P1 में है वही प्रेशर हमारा P2 में रहेगा। सो क्या हो जाएगा, मान लीजिए P1 में हमारी जो मैनोमेट्रिक लिक्विड रखी हुई है उसका डेंसिटी जो है वो रो वन है, के अंदर जो हमारे पास लिक्विड रखा हुआ है उसकी डेंसिटी रो टू है। सो प्रेशर P1 कितना हो जाएगा हमारा, P1 plus rho one G H is equals to P two plus rho two G H. So यहाँ से हमारे पास P one minus P two is equals to rho two G H, ये प्लस का है माइनस में जाएगा rho one G H. P one minus P two is equals to G H common हो गया, rho two minus rho one. Okay, so ये हमारे पास हो गया फर्स्ट इक्वेशन, ये हमारी हो गई फर्स्ट इक्वेशन। यहाँ पे हम निकालते हैं डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट यानी कि d is equals to displacement की वैल्यू कितनी होगी, ये जो d है हमारा ये कितना आएगा, यहाँ से लेके इस लेवल जहाँ तक हमारा लिक्विड यहाँ पे राइज हुआ है वहाँ से लेके जहाँ पे हमारा लिक्विड डिक्रीज हुआ है उस पॉइंट तक हमारी जो हाइट है उसे हम h मानते हैं, माइनस जो हमारा इनिशियल ज़ीरो लेवल से जहाँ तक हमारा लिक्विड राइज हुआ है वहाँ तक की जो डिस्टेंस है उसे हम क्या करते हैं, एच डैश मानते हैं। तो हमारा जो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट है वो कितना हो जाएगा, h minus h dash. Next हमें निकालना है displacement volume. So displacement volume D यानी displacement into A two is equals to H dash height H dash, ये हमारी हाइट हो गई ट्यूब की, एंड एरिया इसका हो जाएगा ए टू। I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। Now D की वैल्यू हमें पता है H minus H dash and A two is equals to H dash A two. यहाँ से हो जाएगा H A two minus H dash A two is equals to H dash A two, and यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, यहाँ से हम इसको यहाँ लेके जाते हैं तो जाएगा A two is equals to H dash A two plus H dash A two. यहाँ पे H A two is equals to H dash common हो गया, ए टू सॉरी वन, यहाँ बचा ए वन प्लस ये हो जाएगा ए टू एंड ये हो गया H यहाँ पे ए टू को हम इसके डिवाइड में लेके जाएंगे तो H dash A one plus A two upon A two, H is equals to H dash A two से डिवाइड करेंगे तो A one upon A two plus A two से ए टू कैंसिल हो जाएगा, बचा वन। सो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई H is equals to H dash A one upon A two plus one. Okay, अब हम इस इक्वेशन को पुट कर देते हैं हमारे इक्वेशन फर्स्ट में, जो हमारे पास ये है, यहाँ पे हम पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, P one, P one minus P two is equals to G H की जगह पे हम रख देंगे H dash A one upon A two plus one and ये हो जाएगा हमारे पास rho two minus rho one. यहाँ पे जो डेंसिटी है ट्यूब के अंदर जो डेंसिटी है रो वन, उसे हम नेग्लिजिबल मान लेते हैं, rho one is equals to zero. So हमारी जो इक्वेशन हो जाती है वो कितनी होगी, P one minus P two is equals to G H dash A one upon A two plus one, हो जाएगा रो टू। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you.